हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस वीडियो में जिसमें हम the hindu news paper का हिंदी analysis करते हैं। आज है नाइन सितंबर दो हज़ार अठारह। तो चलिए देखते हैं आज की करंट अफेयर्स में हमारे पास कौन कौन सी न्यूज़ है। हमारी जो पहली न्यूज़ है वह है अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़, जिसमें कहा जा रहा है कि जो नेपाल है उसने बिमस्टेक सैन्य ड्रिल कुछ छोड़ दिया है, मतलब छोड़ने का फैसला लिया है। अब वह इस अभ्यास में भाग नहीं लेगा। और यह कहाँ होने वाला था? भारत में। तो इसमें आप इसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन रख सकते हैं और आप बिमस्टेक के बारे में डिटेल में जान सकते हैं। थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ से आपको प्रोवाइड कराता हूँ। बिमस्टेक क्या है? मल्टी सेक्टरल तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी की पहल। और इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ संतानवे में। सचिवालय कहाँ है? ढाका, बांग्लादेश में। तो आप इसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन रखती हैं। ये के पी ओली जी हैं, इनके बारे में भी आप थोड़ा बहुत जाकर पढ़ सकते हैं, सर्च कीजिएगा। और मैं आपको मैप में बता देता हूँ किस पर्टिकुलर एरिया की बात की जा रही है। तो आप देख सकते हैं बे ऑफ बंगाल, इस वाले रीजन की बात की जा रही है। और आपको थोड़ा सा इन कंट्रियों के बारे में पता होना चाहिए। कौन कौन सी कंट्री? बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, भूटान और नेपाल शामिल है। तो इन देशों की बात की जा रही है, तो आपको इसके बारे में थोड़ा आइडिया होना चाहिए। अगली न्यूज़ है हमारी जो कि राष्ट्रीय न्यूज़ है। तो आपने देखा होगा दोस्तों कि जो महिला एवं बाल बाल विकास मंत्रालय है उसकी जो मिनिस्टर है वो कौन कौन है? मेनका गांधी जी। तो यहाँ पर कहा जा रहा था कि मेनका गांधी जी ने कहा था कि जो बच्चों को मिड डे मील वगैरह में खाना दिया जाता है वह पैकेट का दिया जाए। और जो इस जो यह वहाँ पर जो पूरी मिनिस्ट्री है इसके बाकी सदस्य क्या कह रहे थे कि बच्चों को जो खाना दिया जाए वह गर्म दिए गर्म खाना दिया जाए, जो कि वहीं पर स्कूलों के स्कूलों में किचन वगैरह है वहाँ पर पकाया जाए। तो इस बारे में यहाँ पर चल रहा था इन उनके बीच में यह मनमुटाव। तो इसमें जो हमारा जो नीति आयोग है उसने कहा है कि यह जो समिति कह रही है, बाकी सदस्य कह रहे हैं, वह बात सही है और इनकी बात को नकार दिया है। तो यह थी वह न्यूज। आप थोड़ा सा इसके बारे में जाकर पढ़ सकते हैं, महिला एवं बाल विकास मिनिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा आइडिया आपको होना चाहिए। अगली हमारी जो न्यूज है वह है एरो इंडिया एक्सपो, जो कि बेंगलोर में ही होने वाला है, जिसका बारहवां संस्करण कब से बीस बीस से चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस से बेंगलुरु में आयोजित किया जाएगा। और यह क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि अभी कुछ दिन पहले कहा जा रहा था कि यह दूसरे शहरों में और दूसरे राज्यों में होने की संभावना संभावना थी, और अब यह कहा जा रहा है कि अब यह बेंगलोर में ही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो परिस्थिति है, तो जो परिस्थिति की तंत्र है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, एरो एरोस्पेस परिस्थिति की तंत्र है, वह बहुत काफ़ी अच्छा है इसके लिए। तो अब यह यही होगा। तो यह था हमारा न्यूज आर्टिकल। चलते हैं अगली न्यूज की तरफ।
दो अक्टूबर महात्मा गांधी जयंती के रूप में मनाया जाता है और जिसकी एक सौ पचासवीं जयंती अभी आने वाली है। तो इसमें कहा जा रहा है जो महात्मा गांधी जी को इनका एक फेवरेट सॉन्ग हुआ करता था वह था वैष्णव जन, जो कि इसका एक नया वर्जन लाने की कोशिश ला, लाया जाएगा जो कि बहुत सारे गायकों द्वारा गाया जाएगा। तो इस बारे में बात की जा रही है, तो आप इसके बारे में भी आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए और जाके आप सर्च कर सकते हैं इस गाने को जो कि महात्मा गांधी जी को पसंद था। अगली हमारी जो न्यूज़ है दोस्तों, वैसे आज आज संडे है तो आज साइंस और टेक्निक वाला पोर्शन आता है, तो आज की न्यूज़ छोटी ही रहती है। तो अगली हमारी जो न्यूज़ है वह है टू प्लस टू डायलॉग से संबंधित। अभी आपने देखा होगा कि नई दिल्ली में छः सितंबर को टू प्लस टू डायलॉग हुआ, यानी कि दो प्लस दो वार्ता हुई अमेरिका और इंडिया के बीच में। किस किस मिनिस्ट्री के, कि, कि, ने की है? रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय दोनों के बीच में यह हुई। और इसमें लोमो लोमो और कॉमकोसा के बीच, कॉमकोसा, इन दो विषयों पर निष्कर्ष निकाला है जो कि आने वाले समय में हमारी जो सुरक्षा एजेंसी है और सुरक्षा संसार है संचार है, इसमें हमें क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। और इसमें जो अमेरिका है, अमेरिका की जो logistic exchange memorandum of agreement है, जिसे हम क्या कहते हैं, LOMO, logistic exchange memorandum memorandum of agreement है। लेमो का शॉर्ट फॉर्म है, फुल फॉर्म है और शॉर्ट फॉर्म क्या है, लेमो। तो इसके बारे में बात की जा रही है जो कि हमारे आने वाले समय में संचार संहिता को और सुरक्षा समझौते को और ज़्यादा बढ़ा देगा, जिससे हम आगे जाके बहुत और अच्छी फील्ड में काम कर सकते हैं और अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं अमेरिका के साथ मिलकर। तो यह था हमारा न्यूज़ आर्टिकल, तो आप इसके बारे में थोड़ा सा याद रख सकते हैं। अगली जो हमारी न्यूज़ है वह है एक पुस्तक से संबंधित। पुस्तक का नाम क्या है, स्टैगरिंग फॉरवर्ड। किसके द्वारा लिखी गई? भारत कनार्ड, भारत कनार्ड के द्वारा लिखी गई है। और इसका सम, ये किस सब्जेक्ट से संबंधित है? तो यह है जो बताता है कि हमारे जो अभी भारत देश है इसके बाकी देशों से किस तरह से संबंध है, उसके बारे में कहा गया है। और कहा जा रहा है कि अभी जो हमारे करंट में जो दूसरे देशों के साथ रिलेशनशिप्स हैं वो क्या है, वह अच्छे नहीं है, वो अच्छी दिशा में नहीं जा रहे हैं, तो इससे संबंधित है। तो आप पुस्तक का नाम भी याद रख रख, रख सकते हैं, क्योंकि पुस्तक पूछ ली जाती है और उनके राइटर का नाम भी पूछ लिया जाता है, क्योंकि यह सब चीज़ें न्यूज़ में है। अगली जो हमारी न्यूज़ है वह है राज्य से संबंधित। जो फारूक अब्दुल्ला हैं, इनने कहा है कि जो आर्टिकल थर्टी फाइव ए है, जो कि अनुच्छेद पैंतीस ए है, इसको अभी क्या किया गया था, इसको हटाने की बात की गई थी या फिर इसको डाइल्यूट करने की बात कही जा रही थी। तो इनने कहा है कि हम क्या करेंगे, इनने धमकी दी है कि हम आगे जाके क्या करेंगे, इसका अपना प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट करेंगे और इसको बचाने के लिए हम अपना आगे जाके प्रभावी कदम उठाएंगे। तो यह था आर्टिकल। आप इसके बारे में थोड़ा सा आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। अब हमारी जो न्यूज़ है वह है विज्ञान और तकनीकी से संबंधित, जिसमें कहा जा रहा है डोपामाइन एक न्यूरोट्रांसमीटर है। आप देख सकते हैं दोस्तों कि जैसे आप देखेंगे कि हमारे दिमाग में एक ऐसा मतलब कंप्यूटर टाइप का होता है कि अगर हमारे शरीर में कोई भी कुछ भी होता है, थोड़ी सी भी हलचल होती है, या तो चींटी काटे या फिर कुछ भी हो, या फिर या जैसे कि सुई चुभ ही जाए, कांटा चुभ जाए, तो हमें तुरंत पता चल जाता है। तो इसमें कहा जा रहा है अगर यह डोपा डो, डोपामाइन जो कि जो अपने न्यूरोट्रांसमीटर को अगर संदेश ना दे तो हमें पता ही ना चले कि हमें कुछ हुआ है या फिर हमें कुछ चुभ रहा है, तो इसके बारे में बताया जा रहा है। तो अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि इससे हमारे शरीर में कुछ भी होता है, थोड़ा सा भी दर्द हो रहा है, कुछ भी हो रहा है, तो उसके बारे में हमें पता चलता है इसके तरी इस तरीके से। तो दोस्तों यह जो डोपामाइन है यह एक ट्रांसमीटर की तरह काम करता है जो कि हमें सूचना बताता है कि कहाँ पर क्या एक्टिविटी हो रही है। तो इसमें कहा जा रहा है कि हम जिस तरह से अभी बहुत सारी टैबलेट्स वगैरह लेते हैं, जैसे कि पैरासीटामोल हो गई, तो इस तरह से जो हम ले लेते हैं बिना डॉक्टर के परामर्श के कि थोड़ा सा भी हल्का सा दर्द हुआ और हमने यह दवाइयाँ ले ली, तो इससे क्या होता है, इस पर असर पड़ता है जो आगे जाके हमें बहुत ज़्यादा नुकसान दे सकता है। जैसे आप देख सकते हैं कि जो इस, अगर हम इसका लगातार सेवन करते हैं, लगातार ऐसी टेबलेट लेते हैं, तो आगे जाके जब हम बुढ़ापा आएगा तो आपने देखा होगा जो बुजुर्ग लोग हैं, जो बूढ़े लोग हैं, उनके हाथ हमेशा कांपते रहते हैं। तो यही इसका कारण है कि अगर इस तरह से ज़्यादातर अगर हम दवाइयाँ लेंगे तो हमें आगे जाकर इस तरह की प्रॉब्लम होगी। तो आपको इसके बारे में थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि कौन सी कौन सी किस चीज़ की बात की जा रही है और किसका क्या फंक्शन है और आगे जाकर इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस निकल सकते हैं। तो यह थी हमारी न्यूज। अगली न्यूज है जो कि है हरी ऊर्जा से संबंधित, यानी कि ग्रीन एनर्जी। दोस्तों आप देख सकते हैं कि ग्रीन एनर्जी से क्या मतलब है, जो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर विंड एनर्जी, यानी हवा से जो हम लाइट बनाते हैं या पानी से हम जो बिजली बनाते हैं, वह कैसी होती है, वह एक अच्छी तरह से इस तरह से होती है कि वह एनवायरनमेंट होता है, जो हमारा वातावरण है, इसको नुकसान नहीं पहुंचाती है। तो इस तरह की एनर्जी बनाने की बात की जा रही है ताकि आने वाले समय में हम और अच्छे तरीके से इसको और बढ़ा सकें और जो हमारा वातावरण है इसको भी हम अच्छा स्वस्थ स्वस्थ स्वच्छ और स्वस्थ बना सकें। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा याद रख सकते हैं, थोड़ी बहुत जाकर आप बैकग्राउंड में भी इसके बारे में पढ़ सकते हैं। साथ ही और इस तरह की जो ऊर्जाएं होती हैं वह क्या कार्बन का जो उत्सर्जन होता है उसको भी कम करती हैं और और जलवायु और वातावरण को भी शुद्ध बनाती हैं। तो यह थे हमारे आर्टिकल। अगला आर्टिकल है जो वह है, आपने देखा होगा दोस्तों अभी धारा तीन सौ सतहत्तर जिसको अभी ख़त्म कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो इसके बारे में कहा जा रहा है। क्या होता था दोस्त दोस्तों कि जो यह कम्युनिटी थी, जो एल जी बी टी कम्युनिटी होती कम्युनिटी होती थी, यह क्या होता था, इन्हें कभी कभी बीमारियां हो जाती थी बहुत सारी। तो यह क्या करते थे, या तो यह तो दवाई करवाने के लिए अस्पताल नहीं जा पाते थे या डॉक्टर्स को नहीं बता पाते थे। क्यों? क्योंकि अगर यह बताते बताएंगे तो इन्हें डर रहता था कि कहीं हमें पुलिस ना पकड़ के ले जाए। क्योंकि आपको पता ही होगा, हम काफ़ी दिन से डिस्कस कर रहे हैं धारा तीन सौ सतहत्तर को, कि इसमें क्या होता है, अगर कोई दो व्यक्ति जो कि सेम सेम लिंग के हैं, समलिंग हैं, तो वह आपस में अगर फिजिकल रिलेशनशिप बनाते हैं तो उन्हें क्या है, उन्हें सज़ा सुना दी जा सकती थी। तो उस उसके डर से कि हम अगर कुछ भी बता रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो हम इसके बारे में हमें सज़ा हो जाएगी, इस डर से वो क्या करते थे, उन बीमारियों को बताते नहीं थे। तो अब इसको क्या कर दिया गया है, इसको अब हटा दिया गया है। तो अब कहा जा रहा है कि यह जो कम्युनिटी के लोग हैं अब यह खुल के सामने आएंगे और खुल के इलाज कराएंगे और आने वाले समय में जो भी बीमारियां हैं उनसे अब इनको छुटकारा मिल जाएगा और अब यह समाज में और तरीके से इन बीमारियों से छुटकारा पाया जाएगा। तो आप इसके बारे में समझ सकते हैं। यह था हमारा आर्टिकल। अगली न्यूज है जो वह है दवाइयों से संबंधित। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी हम जिस तरह से हमने अभी ऊपर का एक आर्टिकल डिस्कस किया था कि पैरासीटामोल के उपयोग से हमें क्या क्या परेशानियां हो सकती, इसी तरह इस न्यूज़ में भी कहा जा रहा है कि ज़्यादातर दवाइयाँ जैसे कि कोई भी पेन किलर हो गई या फिर कोई भी जो भी दर्द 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 ख़त्म करने वाली बीमार टैबलेट हो गई, इनका हम डॉक्टर से बिना पूछे उपयोग करते हैं। तो इससे क्या होता है कि आने वाले समय में हमारा जो नर्वस सिस्टम है वह उसको बहुत डैमेज करेगा, जिससे कि आने वाले समय में बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। जैसे कि अभी बताया था कि बुढ़ा बुढ़ापे बूढ़े बुजुर्ग लोग होते हैं, उनके क्या होते हैं, उनके हाथ पांव कांपते रहते हैं, तो इस तरह से बीमारियां हो सकती हैं। और हमारा जो ब्लड प्रेशर है, जो सामान्य रक्तचाप है, वह एक सौ बीस से अस्सी के अस्सी से नीचे तक होता है, तो यह भी बढ़ जाएगा, यह कहा जा रहा है। खास तौर पर आप इस पर ध्यान रख सकते हैं। तो इस यह थी हमारी न्यूज़ की हमें ज़्यादातर दवाइयों का सेवन डॉक्टर के परामर्श के साथ ही करना चाहिए और अपने हिसाब से कुछ नहीं करना चाहिए। और इसके लिए हमें खाना खाना पीना एक नियमित रूप से खाना खाना चाहिए जो कि अच्छा हो, हेल्दी हो, और व्यायाम वगैरह भी करते रहना चाहिए अगर हमें आगे जाके स्वस्थ रहना है तो। इसी के साथ इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ और है हमारे पास, जो कि यह है। इस न्यूज़ में एक आंकड़े बताए जा रहे हैं कि कहाँ पर किस तरह से लोग रहते हैं। आपने देखा होगा कि लोग आजकल के समय में बहुत ज़्यादा बीमार रहते हैं, बहुत सारी बीमारियां लोगों को निकल के आती हैं, जो कि लगभग चौंतीस प्रतिशत इंडिया में लगभग चौंतीस प्रतिशत लोग फिजिकल इन फिजिकली इनएक्टिव हैं। कहने का मतलब है कि चौंतीस प्रतिशत जो लोग हैं इंडिया के, वह लगभग चालीस करोड़ के समथिंग होंगे। तो वो लोग क्या करते हैं, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते, मतलब कोई भी व्यायाम वगैरह नहीं करते, कोई भी रनिंग या वॉकिंग वगैरह नहीं करते, जिससे कि वह फिट नहीं रहते हैं, तो वह फिजिकली इनएक्टिव हैं। तो यह आंकड़े दिए गए हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं यह हाई, जो कि इस तरह का कलर है वह क्या है, हाई, जो कि हमारे यहाँ भी दिख रहा है, इंडिया में है। और एक यहाँ पर हो गया मैक्सिको और साउथ अमेरिका और अफ्रीका में भी है। और आप देख सकते हैं इसमें मिडिल में कहाँ है, कुछ नहीं दिख रहा। लो, जो लो है वो वो भी दिख रहा है कि किस तरफ कहाँ पर है। तो आप इसके बारे में थोड़ा बहुत याद रख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको स्वस्थ रहना है तो आप भी कोई ना कोई थोड़ी बहुत एक्टिविटी करना शुरू करें, या तो कोई सा भी योगा करें, सूर्य नमस्कार बहुत अच्छी एक्टिविटी है, वह भी कर सकते हैं, जो कि आपको स्वस्थ बनाएगी। और भी व्यायाम है, अनुलोम विलोम है, मेडिटेशन है, या फिर रनिंग भी स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि आपको स्ट्रॉन्ग बनाएगी और मेंटली और फिजिकली दोनों तरह से आपको क्या करेगी, स्ट्रॉन्ग बनाएगी। तो यह था हमारा आर्टिकल। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल है टी बी से संबंधित। टी बी से मतलब ट्यूबरक्लोसिस, जो कि फेफड़ों की बीमारी है। तो टी बी की बात की जा रही है, जो कि क्या होता है, जो संक्रमण, जो बैक्टीरिया वगैरह होते हैं इनसे फैलती है। तो इसके बारे में बात कही जा रही है। जो ये जो बैक्टीरिया होते हैं इन्हें पनपने के लिए क्या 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 कहाँ से प्रोटीन मिलता है, तो इसके बारे में कहा जा रहा है। हुबी, जो कि इन्हें पनपने के लिए प्रोटीन देता है, इसकी खोज कब की गई थी, उन्नीस सौ नब्बे के दशक में की गई थी। किसके द्वारा, प्रोफेसर एच कृष्ण प्रसाद ने की थी। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा भी ध्यान रख सकते हैं कि हुबी है जो जो टी बी के बैक्टीरिया हैं, इनको प्रोटीन प्रदान करता है ताकि यह आगे जाकर बच सकें। तो आज के समय में जो भी दवाइयाँ बनती हैं तो इस हुबी जो प्रोटीन है इसको ख़त्म करने की दवाइयाँ बनती हैं। तो इसके बारे में आप ध्यान रख सकते हैं, याद रख सकते हैं थोड़ा बहुत। और जो यह बैक्टीरिया होता है यह क्या होता है, ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है और यह चेंजिंग नेचर का होता है, मतलब अभी एक फॉर्म में है तो अगले दिन दूसरे फॉर्म में हो जाएगा और इस पर बहुत सारी दवाइयाँ काम नहीं करती हैं। तो इसके बारे में बात कही जा रही है, थोड़ा सा आपको याद रख सकते हैं। जो अगली हमारी न्यूज़ है वह है, जैसा कि दोस्तों अभी मैंने डिस्कस किया था ग्रीन एनर्जी के बारे में, तो यह जो न्यूज़ है यह कहा जा रहा है इसमें हवा और पानी से हम क्या बनाएंगे, जो ईंधन है उसको यूज़ करेंगे, एनर्जी बनाएंगे, जिससे क्या होगा, जो सी ओ टू है वह भी कम होगा। सॉरी दोस्तों, जो सी ओ टू है इससे हम ईंधन बनाएंगे ताकि आने वाले समय में हम इसका यूज़ करके और ज़्यादा यूज़ करके हम इसका यूज़ करें और इसका यूज़ करके हम इसको रिड्यूस करें, कम करते जाएं, ताकि इससे वायुमंडल भी शुद्ध होगा और आने वाले समय में भी हमें ईंधन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस यह कहाँ पर अभी इसका काम चल रहा, इसको यूज़ किया जा रहा है, आइसलैंड में इसको एक तरीके से यूज़ किया जा रहा है। तो इस तरह से अगर हम ऐसा कुछ कर पाए तो हमें आने वाले समय में बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा इससे और हम इस पर बहुत अच्छा काम कर सकेंगे। तो इसके बारे में यह थी हमारी न्यूज़। अगली न्यूज़ है जो वह है पेट्रोल से संबंधित।
दोस्तों आपने देखा होगा अभी पेट्रोल के दाम दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। मुंबई में है सतासी रुपये सतहत्तर पैसे, चेन्नई में है तिरासी रुपये चौवन पैसे, कोलकाता में तिरासी रुपये सत्ताईस पैसे। तो आप देख सकते हैं किस तरह से ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है, प्राइस बढ़ते ही जा रहे हैं। दो हज़ार बारह से दो हज़ार अठारह तक का यहाँ पर ग्राफ दिया गया है। तो इसके बारे में आप थोड़ा ध्यान रख सकते हैं, क्योंकि अभी यह जी एस टी के अंदर नहीं आता है तो आपको यह प्राइस एक समान नहीं दिख रहे हैं। जिस दिन यह जी एस टी के अंदर आने लगेगा तो आपको यह प्राइस एक से ही दिखेंगे हर शहर में। तो आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं और जी एस टी के बारे में आप थोड़ा जाकर सर्च कीजिएगा कि यह क्या है और कब लाया गया था और क्या इससे फ़ायदे हैं और क्या इससे नुकसान है। तो यह था हमारा न्यूज़ आर्टिकल। जो अगली न्यूज़ है वह है खेल से संबंधित। लंबे जीवन के लिए कहा जा रहा है कि अगर आपको लंबे समय तक जीवित रहना है स्वस्थ और फिट तरीके से, तो आपको इस तरह से खेल खेलना शुरू करना होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यह बैडमिंटन हो गया। बैडमिंटन में हम क्या है, बहुत ज़्यादा हमारी शरीर है जो इन्वॉल्व रहता है, बहुत ज़्यादा कूद खेल कूद होती रहती है, इसमें इधर से उधर भागना दौड़ना रहता रहता है, जिससे कि हमारा शरीर एक्टिव रहेगा। और इसी तरह से यह फुटबॉल है, आप फुटबॉल को भी देख सकते हैं, इसमें भी भाग दौड़ बहुत करनी रहती है, तो इसमें भी हमारा शरीर एक्टिव रहेगा। तो इस तरह से कि जिसमें कि जो ऐसे गेम है ये, इसमें सारे के सारे प्लेयर हैं जो एक्टिव रहते हैं, क्योंकि सभी के पास बॉल जाती है तो सभी दौड़ते भागते रहते हैं, इस तरीके से कहा जा रहा है। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। अगला जो हमारा है, तो यह था हमारा आज का न्यूज़ डिस्कशन। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो डिसलाइक करें। डिसलाइक क्यों किया कमेंट बॉक्स में बताएं, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें ताकि उन लोगों तक भी यह वीडियो पहुंच जाए जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत है और जो भी किसी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। और आपको अगर इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो इस वीडियो की पीडीएफ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड करा दी जाती है, तो आप वहां जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसी के साथ आज का डिस्कशन यही तक था। आप तो बस धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।